तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक ब्रांड न्यू मिथ बस्टर वाली वीडियो में, जिसमें हम देखेंगे अजीबो गरीब मिथ को ट्राई करके कि क्या वो सही में काम करते हैं या फिर नहीं। तो हाँ, सीधा शुरू करते हैं। और हाँ, अगर आपका भी कोई मिथ हो तो आप उसे कमेंट में लिख सकते हो, हम कोशिश करेंगे उसको अगले वीडियो में बनाने की। खैर आज के मिथ में यार कतई मजा आने वाला है, उड़ते कैसे हैं ये भी सीखने को मिलेगा, बहुत ही खतरनाक। खैर सीधा शुरू करते हैं अपने पहले मिथ से। तो पहला मिथ ये कि यार आप स्पाइक ट्रैप से आप बीआरडीएम के टायर फोड़ सकते हो। बीआरडीएम होता है, बीएमडीआर होता है। खैर कुछ भी हो वो सब हटाओ, यहाँ पे आ चुके हैं ये बीएमडीआर को लेके या बीआरडीएम को लेके। ये फेंका स्पाइक ट्रैप और फट गए टायर। क्या सही में, क्या सही में सिर्फ एक स्पाइक ट्रैप से बीएमडीआर के दोनों टायर चले गए? क्या सही में? मतलब यार ये गाड़ी मेरे को पहले बेकार लगती थी, अब तो और भी बेकार है। लेकिन जहां तक मेरे को याद है यार, गाड़ी के टायर उड़ाने के बाद भी गाड़ी मेरे ख्याल से बराबर काम करती है, जहां तक मुझे पता है। खैर यहाँ पे एक और स्पाइक ट्रैप बिछा दिया है, अब लेफ्ट के दोनों टायर फोड़ने की कोशिश होगी, देखते हैं ये वाले फटेंगे कि नहीं। खैर यहाँ पे मैं पीछे हट जाता हूँ, भैया जी गाड़ी चढ़ाएंगे। अब ये आई बीएमडीआर और आगे आगे आगे, और ये दोनों टायर फिर से गायब। लेकिन मेरे ख्याल से उसके बाद भी गाड़ी चल रही है, लेकिन हाँ उस रफ्तार से नहीं चलेगी जिस रफ्तार से चलती है। तो ये गाड़ी मेरे को वैसे भी बेकार लगती थी, और अब जब मेरे को ये पता चल गया कि स्पाइक ट्रैप से टायर चले जाते हैं, तब तो ये मेरे को और ज़्यादा बेकार लगने लगी है। तो हाँ ये वाला मिथ कंफर्म हो जाता है, स्पाइक ट्रैप कुछ ज़्यादा ही खतरनाक है और ये गाड़ी कुछ ज़्यादा ही बेकार। खैर अगले मिथ की ओर बढ़ते हैं। अब अगला मिथ ये कि यार अगर आप वो जो पाँच सेकंड मिलता है शुरुआत में टीडीएम के, जिसमें आपको गोली नहीं लग सकती, अगर उस टाइम पे आप गोली चलाते हो तो आपकी इनविजी इनविंसिबिलिटी, हाँ इनविंसिबिलिटी गायब हो जाएगी। तो ये चीज़ ट्राई करने से पहले अपने को अपनी पेटी बनानी पड़ेगी। यहाँ पे आ चुके हैं पेटी, काफ़ी काफ़ी टाइम लगाते हैं इन्होंने पेटी बनाने में, लेकिन आज जैसे ही यहाँ पे आए गोली चलाएंगे अब और इनविंसिबिलिटी गायब। चार सेकंड बाकी थे। पहले ऐसा होता था यार आप गोली चलाओ कुछ भी करो, भगते हुए अगर आप आगे आओगे तो आप फिर भी इनविंसिबल रहते थे, गोली से आपको कद्दू फर्क नहीं पड़ता था। लेकिन अब मेरे ख्याल से अपडेट जब से आया है, क्रिसमस वाला अपडेट शायद, तब से ऐसा होने लगता है कि गोली चलाओगे तो आपकी इनविंसिबिलिटी गायब बिल्कुल। तो हाँ ये वाला मिथ भी कंफर्म हो जाता है। खैर इसी के साथ बढ़ते अपने अगले मिथ की ओर, ये वाला कंफर्म है बिल्कुल। तो अपना अगला मिथ ये है कि यार अगर आप स्पाइक ट्रैप को दरवाजे के, नहीं नहीं दरवाजा नहीं, दीवार के नजदीक लगाओगे तो वो आर पार चला जाएगा। क्या ऐसा सही में होगा? क्या अपने को हवा में स्पाइक ट्रैप दिखेगा? खैर यहाँ पे पहला स्पाइक ट्रैप फेंका, मेरे को कद्दू कुछ नहीं दिख रहा है, मेरे को गायब सा दिख रहा है बिल्कुल। क्या मेरी आंखें खराब हो गई हैं या फिर ये सही में गायब हो गया? खैर ये हुआ क्या देखने के लिए अपन बाहर की ओर आते हैं। बाहर की ओर आए, दरवाजे के आर पार कद्दू कुछ नहीं दिख रहा है। आर पार तो बहुत दूर की बात है, मेरे को घर के अंदर नहीं दिख रहा था।
क्या सीन हो गया है? घर के अंदर भी चेक किया, कुछ नहीं दिख रहा है, ऊपर भी कुछ भी नहीं दिख रहा था, यहाँ बाहर तो गायब ही हो गया बिल्कुल। अब स्पाइक ट्रैप कहाँ पे गया किसी को भी नहीं पता, कतई गायब बिल्कुल। खैर इसी के साथ ये वाली मिथ बस्ट हो जाती है, आर पार के नाम पे कद्दू कुछ नहीं गया। खैर बढ़ते अपने अगले मिथ की ओर। अब अगला मिथ ये कि यार अगर आप बान हाउस के सेकंड फ्लोर में जाके कोने में लेटते हो और वहां पर स्केट बोर्ड इस्तेमाल करते हो तो आप कतई ऊपर चले जाओगे। अब देखो अगर ये चीज काम करती है ना तो जो लोग ऊपर कैंप कर रहे हैं अगर नीचे से रश हो रहा है तो उसके लिए बहुत बढ़िया हो सकता है ये। खैर इस चीज को पहले ट्राई करना होगा। यहाँ पे आ चुके हैं, भगते भगाते हुए लेट गए, बिल्कुल कोने पे चिपक जाएंगे और अब बैग खोल के इस्तेमाल किया जाएगा स्केट बोर्ड को और इसी के साथ ऊपर पहुंच गए कतई दीवार के, मतलब छत के, हाँ छत के ऊपर, बहुत ही तगड़ा। तो इसी के साथ यार ये वाला मिथ भी कंफर्म हो गया। अब देखो अगर कोई नीचे से रश कर रहा है, धैड़ पैड़ भीड़ मच गई है और आपको नहीं पता करना क्या है, तो देखो इस छत पे चढ़ के क्लच करने की कोशिश की जा सकती है। और सबसे भयंकर बात ये होगी कि यार अगर उन लोगों ने ये MYTHBUSTER वाली वीडियोस नहीं देखी है तो उनको कद्दू पता नहीं चलेगा आप गए कहाँ, तो इनको इस चीज़ को असलियत में इस्तेमाल किया जा सकता है। लेकिन रश करते टाइम यार दिमाग काम नहीं करता उतना। खैर ये वाले मिथ कंफर्म है बिल्कुल। खैर बढ़ते अपने अगले मिथ की ओर, देखते हैं क्या लिखा है। अगर आप गैस कैन के ऊपर स्पाइक ट्रैप फेंकते हो तो गैस कैन ब्लास्ट हो जाएगा। अब देखो स्पाइक ट्रैप वैसे ही बहुत खतरनाक चीज़ है, तो हाँ अगर इससे गैस कैन ब्लास्ट हो जाता है तो मेरे को ज़्यादा हैरानी नहीं होगी, बस थोड़ी सी होगी। खैर यहाँ पे फेंक दिया आगे गैस कैन, ये फेंका स्पाइक ट्रैप, स्पाइक ट्रैप कतई आर पार चल दिया, लेकिन गैस कैन ना फटा अभी तक। क्या ऐसा हो सकता है कि गैस कैन में कमी रह गई हो? क्या पता गैस कैन के अंदर पेट्रोल ना भरा हो। तो गैस कैन को गोली से फोड़ के देखेंगे और गैस कैन तो फट गया, यानी कि स्पाइक ट्रैप से गैस कैन कद्दू भी नहीं फटता। तो ये वाली मिथ बस्ट हो जाती है। खैर इसी के साथ बढ़ते अपने अगले मिथ की ओर। अब अगला मिथ ये कि यार आप गैस कैन को यूज कर सकते हो स्केट बोर्ड में, इसकी यूज करो और उसके बाद बैग खोल के फ्यूल के ऑप्शन पे दबाओ। तो यहाँ पे आ चुके हैं ये स्केट बोर्ड लेके, अब खोला जाएगा बैग। हाँ दो गैस कैन पड़े हैं। पहले गैस कैन को यूज किया चार सेकंड, तीन सेकंड, दो सेकंड और इसी के साथ गैस कैन गायब। बहुत ही तगड़ा, मतलब यार वाह pubg बहुत ही खतरनाक, तुम स्केट बोर्ड पे पेट्रोल भरा लो हमसे, बहुत ही बढ़िया। क्या ही बोला जाए यार, pubg वाले भी फुल नशे में रहते कभी कभी। खैर इसी के साथ ये वाला मिथ एक तरह से कंफर्म हो गया, गैस कैन आप भर सकते हो। अब उस गैस का, अब वो गैस कहाँ पे डलता है मेरे को नहीं पता, लेकिन हाँ गैस कैन आपके बैग से इस्तेमाल जरूर हो जाता है, गायब जरूर हो जाता है, लेकिन भरता कहाँ पे है वो बात नहीं पता मेरे को। खैर इसी के साथ ये वाले मिथ बिल्कुल कंफर्म हो जाती है। क्या जमाना आ गया यार, मतलब तेल भर के स्केट बोर्ड चलाना पड़ रहा है, ऐसे ही तेल महंगा है। खैर बढ़ते अपने अगले मिथ की ओर। अगर आप मोलोटॉव के ऊपर यानी कि जलती बोतल के आग के ऊपर से ले जाओगे अपने स्केट बोर्ड को तो आपको डैमेज नहीं होगा।
क्या ये सही है? आओ पता करते हैं। ये फेंकी जलती बोतल में आग, ये दबाया स्केट बोर्ड, उड़ाते हुए ले गए स्केट बोर्ड को और आग लग गई पीछे। बहुत ही तगड़ा डैमेज के साथ साथ यहाँ पे पेटी भी बन जाती। लेकिन हाँ, ये वाला मिथ हो जाता है बस्ट, क्योंकि आग बहुत जोर से लगती है। करना मत, ये पेटी भी बन सकती है। खैर बढ़ते अपने अगले मिथ की ओर। अब अगला मिथ ये कि यार अगर आप स्क्वाड हाउस के छोटे रूम पे जाके स्केट बोर्ड दबाओगे तो आप टेलीपोर्ट हो जाओगे ऊपर वाले कमरे में। छोटा रूम मेरे ख्याल से भैया जी बात कर रहे हैं ये राइट वाले रूम की। और देखो सीधा यहाँ पे आके दबाने से मेरे को नहीं लगता ऊपर जाएंगे, तो मेरे ख्याल से बक्से पे चढ़ना पड़ेगा। ये चढ़े बक्से पे, ये खोला बैग, दबाया यूज, और इसी के साथ ऊपर टेलीपोर्ट हो गए कतई। बहुत ही खतरनाक। अब देखो इस मिथ बस्टर वाली वीडियो में यार दो तीन चीजें मैं देख रहा हूँ असलियत में काम आ सकती है। ये वाली चीज असलियत में काम आ सकती है अगर आपको ऊपर रश करना है और बंदे कैंप करके बैठे हैं। अब देखो दो चीज में से एक चीज होगी, या तो आप कतई स्टाइल पे जाके सबकी पेटी बना दोगे, या तो आप कतई स्टाइल पे जाओगे और अपनी पेटी बना लोगे। लेकिन इन दोनों में से एक चीज पक्का होगी, डिपेंड करता है ऊपर कितनी भारी कैंपिंग है। खैर इसी के साथ ये वाली मिथ भी कंफर्म हो जाती है। बढ़ते अपने अगले मिथ की ओर। अब अगला मिथ ये कि यार आप गैस कैन को ब्लास्ट कर सकते हो पैन फेंक के। हम्म, क्या ये काम करेगा? पैन देखो, पहले पैन मारते थे हम गैस कैन पे, तब तो वो शायद फटता नहीं था, लेकिन क्या पता पैन को अगर फेंक के मारे तो वो फट जाए। तो यहाँ पे बार बार फेंकना पड़ेगा, क्योंकि क्या पता यार पैन का डैमेज कम हो। वैसे भी फेंकते समय उतना डैमेज नहीं देता पैन, जहां तक मैंने देखा है। तो हाँ, यहाँ पे हम काफी बार फेंक के देखते हैं, लेकिन नहीं, फटना तो बहुत दूर की बात है, गैस कैन हिलता तक नहीं। बार बार करके देखा, मेरे ख्याल से 20 बार फेंका होगा, लेकिन उसके बाद भी पैन फटता नहीं। और हाँ, टेंशन मतलब गैस कैन काम कर रहा है कि नहीं वो भी ट्राई करेंगे, कतई गन से फोड़ के देखेंगे, क्या पता ये तेल डालना भूल गए हो गैस कैन के अंदर। खैर यहाँ पे इत, इतने बार फेंकना काफी था, बंद करना होगा। अब टाइम आ चुका है पिस्तौल चलाने का। ये चलाया पिस्तौल और गैस कैन के अंदर बराबर तेल था, तो ये वाली मिथ भी बस्ट हो जाती है। गलत मिथ थी बिल्कुल। खैर अब बढ़ते अपने अगले मिथ की ओर। अब अगली मिथ ये कि यार अगर आप गैस कैन के सामने, गैस कैन वाले बहुत आने हैं आज। खैर भैया ने लिखा है कि यार गैस कैन रखो कहीं पे, उसके सामने खड़े हो जाओ और उसके बाद अगर आप गैस कैन को फोड़ देते हो तो आप कतई हवा में चले जाओगे। अब ये चीज़ हमने पहले नेट से ट्राई की थी, वो हुई नहीं थी उस टाइम हमसे। अब क्या पता इस बार हम उठ जाएं। ये फोड़ा गैस कैन और भाई साहब हेल्थ के नाम पे कद्दू कुछ नहीं बचा है, लेकिन भैया हवा की सैर जरूर हो गई, मजा ही आ गया कतई। खैर अब बारी है हमारे भाई को हवा में फेंकने की। ये रखा गैस कैन, फोड़ा और भैया हवा में कतई बहुत ही तगड़ा। अब देखो मेरे को नहीं पता ये चीज़ कैसे काम आ सकती है। मेरे ख्याल से अगर कहीं कैंप करना है ऊपर इलाके में तो हाँ ये चीज़ करके आप ऊपर पहुंच सकते हो। ये चीज़ से मेरे ख्याल से आप वहां पे चढ़ सकते हो जहां पे उछल कूद करके चढ़ना बहुत मुश्किल है। और हाँ हो सकता है कि आपको चढ़ते चढ़ते आपकी पेटी बन जाए, लेकिन ट्राई किया जा सकता है। खैर आज की मिथ बस्टर वाली वीडियो में इतना ही यार, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते अगर ये मिथ बस्टर वाली वीडियो आपको पसंद है तो एक लाइक पेलना मत भूलना। ठोक के कतई पेटी बना दो गैस कैन की, गैस कैन क्यों बोल रहा हूं मैं, ठोक के कतई पेटी बना दो लाइक के बटन की, बस पेल के रोक दो लाइक के बटन को। और अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार करो सब्सक्राइब, और भी ऐसे मिथ बस्टर वाली videos, tips and tricks videos और, और भी pubg की वीडियोस के लिए। तो आज के वीडियो इतने यार, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं एक नए गेम प्ले के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।